हेलो स्टूडेंट्स, तो आइए आज हम लोग अपने नेक्स्ट टॉपिक पर आते हैं। Human health And Disease हम लोग पढ़ रहे थे, एट चैप्टर जो है, यूनिट एट का पहला चैप्टर, यानी यूनिट एट का पहला चैप्टर, या उसे आप कह सकते हैं कि चैप्टर एट, ठीक है। तो Human health And Disease में हम लोग कहाँ तक पढ़ लिए थे हम लोग? वैक्सीनेशन एंड इम्यूनाइजेशन वाले टॉपिक तक हमारा कंप्लीट हो गया था, आप लोगों ने पिछले लेक्चर में देख लिया है, जिन्होंने नहीं देखा वो जाके देख सकते हैं। तो उम्मीद है आप सभी लोग ठीक ठाक होंगे, अच्छे होंगे। आइए हम लोग अब आते हैं अपने टॉपिक पर। हमारा टॉपिक क्या है? एलर्जी। सबसे पहली बात क्या है, जो सबसे बड़ी बात होती है कि किसी भी टॉपिक को पढ़ने से पहले उसके बारे में जो व्यवहारिक चीज़ें हैं, जो हमारे समाज में उस शब्द को लेकर प्रयोग किए, वो शब्द प्रयोग किए जाते हैं और एज सच उसकी क्या मीनिंग हमें बताई जाती है। मान लीजिए हम किसी व्यक्ति ने हमें कहा कि हमें एलर्जी है या उसे एलर्जी है, किसी व्यक्ति को एलर्जी से प्रॉब्लम है, और ऐसा ज़रूर होता है कि घर में या फिर घर परिवार में एक आध व्यक्ति ऐसा ज़रूर होता है जिसे किसी न किसी चीज़ से एलर्जी होती है। वैसे तो हर पर्सन को यहाँ तक की हो सकती है, किसी न किसी चीज़ से एलर्जी हो सकती है, ठीक है, लेकिन हम लोग जान नहीं पाते हैं कि किस चीज़ से एलर्जी है। तो उसको जानने के लिए बहुत सारे मेडिकल टर्म में बहुत सारी चीज़ प्रयोग की जाती है, जिससे हम लोग जानते हैं कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है। किसी को दूध से एलर्जी है, दही से एलर्जी है, किसी को किसी और चीज़ से एलर्जी है, किसी को आप कुछ भी कह सकते हैं किस चीज़ से एलर्जी है। अब ये मत कहना कि ऑक्सीजन से एलर्जी है, उससे एलर्जी होगी तो आप चले जाएंगे दुनिया से, ठीक। तो ऐसा नहीं होना चाहिए, ऐसी चीज़ों से एलर्जी रखिए जिससे आप ज़िंदा रह सकें, ठीक है। उनसे एलर्जी, उनसे ऐसे लोगों को का साथ छोड़ दीजिए कि जि-, मतलब ऐसे लोगों का साथ आप कभी मत छोड़िए जिनके बिना आप ना ज़िंदा रह सकते हो, ठीक है। वैसे तो किसी के ऊपर डिपेंड नहीं होना चाहिए, लेकिन तब भी आपको रहना पड़ सकता है किसी के ऊपर डिपेंड, ठीक। तो ज़्यादा बातों को इधर उधर ना घुमाते हुए मैं सबसे पहले अपने टॉपिक पर अब आता हूँ, एलर्जी। एलर्जी क्या है? जब हम किसी नई जगह पर जाते हैं, ठीक, किसी नई जगह पर आप गए, मान लीजिए कि आप भी शहर में रह रहे हैं, किसी मेट्रो सिटी में रह रहे हैं, आप दिल्ली में रह रहे हैं, लखनऊ में कहीं रह रहे हैं, ठीक ठाक जगह पे, मतलब आप सिटी में रहते हैं, ठीक है। तो आप आ गए गांव में, गांव में आप आए, मान लीजिए कि उस समय पर सरसों में फूल लगे हुए हैं, ठीक है। तो उस समय पे क्या होगा कि जो सरसों के फूल होंगे उसके जो पॉलन वगैरह होंगे या और भी कुछ चीज़ें हो सकती हैं। मान लीजिए आप गेहूं की दवाई जिसे कहते हैं, दवाई मड़ाई जिसे कहते हैं, उन सभी सीजनों में आप आते हैं तो जो भूसा होता है, भूसा कहा जाता है उसको, तो उसके जो पार्टिकल्स होंगे जो उड़ रहे होंगे, ठीक है, तो उसका मतलब यही है जब आप नई जगह पर आएंगे, गांव में आएंगे, तो उन चीज़ों से हो सकता है आपको एलर्जी हो, मतलब या जिस या किसी अन्य व्यक्ति हो सकता है आपको ना भी हो, किसी अन्य व्यक्ति को एलर्जी हो, ठीक है। एलर्जी में क्या सिम्टम होंगे कि जैसे ही वह व्यक्ति किसी नई जगह पर जाएगा तो उसको, उसकी आँखों से पानी गिरने लगे, उसको वाटरी आइज बोलते हैं, ठीक है। स्नीजिंग होगा, छींक वगैरह आएगी, ठीक है, ये सारी चीज़ें उसको होंगी। और भी कई सिम्टम्स हो सकते हैं, स्किन पे भी प्रॉब्लम्स हो सकती हैं, ठीक है। कुछ दिन रहने पे हो सकता है उसकी स्किन में कुछ प्रॉब्लम होने लगे, स्किन में लाल चकत्ते पड़ने लगे, ऐसा कुछ भी हो रहा है। तो इन सब चीज़ों के लिए कौन रिस्पॉन्सिबल है हमें ये जानना होगा, और जो पार्टिकल रिस्पॉन्सिबल है उन्हें क्या कहते हैं, ये चीज़ें किन चीज़ों से होती हैं। तो मैं आपको बता दूँ, मैंने ये तो आपको बता दिया कि एलर्जी क्या है। जब आप किसी नई जगह पर मान लीजिए जाते हैं, वहाँ पर आपको छींक आती है, वहाँ पर आपकी आँखों से पानी गिरने लगता है, या अन्य भी लक्षण कुछ हो सकते हैं, वो सब अचानक होने लगते हैं। उसके बाद जैसे ही आप उस प्लेस से दूर जाते हैं वो सारे लक्षण डिसअपीयर हो जाते हैं, वो सारे सिम्टम अचानक खत्म हो जाते हैं। मतलब आप वहाँ गए, मतलब जैसे ये हुआ, मान लीजिए ये कमरा है, ठीक है, ये हॉल है, यहाँ पर कुछ लोग आए, मतलब मैंने दस लोगों को यहाँ पर बुलाया, ठीक है, यहाँ पर कुछ ऐसा है किसी एक व्यक्ति को यहाँ आते ही छींक आने लगती है, यहाँ आते ही उसकी आँखों से पानी गिरने लगता है, ठीक। उसके बाद जैसे ही वह इस कमरे से निकलता है वह तुरंत ठीक हो जाता है। इस कमरे को ऐसा सच आप ऐसा लीजिए कि मान लीजिए यहाँ का इन्वायरमेंट बिल्कुल अलग है, बाहर के इन्वायरमेंट से बिल्कुल अलग है। अब ऐसा तो हो पॉसिबल ऐसा हो नहीं सकता ऐसे कि मेरे एरिए में मेरे कमरे का टेम्परेचर कुछ और है और किसी गली में जाएंगे तो इसी गली में बाहर निकलेंगे तो आपका टेम्परेचर कुछ और मिलेगा, नहीं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। या यहाँ की कंडीशंस भी ऐसी नहीं हो सकती कि इन्वायरमेंटल कंडीशन इतने थोड़ी दूरी में चेंज हो जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं हो सकता। मतलब हो सकता है, लेकिन ऐसे करने के लिए आपको बहुत सारी चीज़ों का मतलब साथ लेना पड़ेगा, उनकी मदद लेनी पड़ेगी। लेकिन इस कमरे को ऐसे मानिए कोई नई जगह है, ये नई जगह आपका गांव है और कमरे के बाहर आपका शहर है। आप यहाँ आए, आपको जो है छींक आने लगी, वाटरी आइज होने लगी और सारी चीज़ें जो है इस तरीके से आपको हो रही हैं, और जैसे ही आप यहाँ से जाते हैं सारे लक्षण खत्म। तो इस, इससे आप भांप सकते हैं कि इसका मतलब ये है कि आपको एलर्जी है। ये एलर्जी किन किन चीज़ों से हो सकती है? जैसे कि ये एलर्जी एनिमल डेंडर से हो सकती है। जो काऊ लोग होते हैं या और भी जो जानवर होते हैं, एनिमल मतलब किसी भी जानवर का जो डेंडर होगा, डेंडर मतलब शायद गोबर होता है, तो गोबर या और जो उनके एक्सक्रीशन से निकला हो जो भी प्रोडक्ट हो जिससे वो मल त्याग कर रहे हों, उन सब चीज़ों से आपको प्रॉब्लम हो सकती है, ठीक है। गोबर में जो पार्टिकल होते हैं, आपको गाय भैंस का गोबर देखा होगा, उसमें जो पार्टिकल होते हैं उससे बहुत सारे लोगों को एलर्जी होती है। तो जब वो सूखेगा तो वो हवा के साथ उड़ता है, तो उससे आपको एलर्जी हो सकती है। उसके बाद मैंने आपको भूसे का जो है एग्जाम्पल तो दिया ही, जो गेहूं होता है जब उसकी दवाई मड़ाई होती है तो उससे भी निकलता है। और एक चीज़ मैंने आपको बताया, पॉलन। पॉलन कहाँ से होता है? पॉलन फूलों में होता है, फ्लावर्स में होता है। वो पॉलन आप जानते होंगे कि एक फूल, जैसे मान लीजिए कोई एक फ्लावर है, एक फूल है, वहाँ से जो पॉलन उड़ेगा, ठीक है, तो जैसे मेल और फीमेल फ्लावर्स पर उसका जो है वो जाता है गैमीट ना, मतलब पॉलन जो है वो जाता है, ठीक, तो वहाँ पर फ्यूजन होता है, जिसकी वजह से आपको सारी चीज़ें प्राप्त होती हैं, उससे फल प्राप्त होता है, जो भी उसमें लगता है, फल ही नहीं लगता, फूल में और भी चीज़ें लगती हैं, मतलब उसको हम कहेंगे उस पौधे का तो फल ही है, बाकी चाहे जो हो, फ्रूट है, वेजिटेबल है, कोई कोई भी चीज़ हो सकती है, जिसकी वजह से वह अपना सारा काम, जैसे कि मटर ने, आप जानते ही होंगे मटर में क्या प्रोसेस होता है, आपने मेंडल के बारे में पढ़ा होगा मटर के लिए, तो उन्होंने जो है बैग वैग बना के उसको बंद कर दिया था, लाते थे पॉलन को रखते थे, ऐसे बंद कर देते थे, तो वही पॉलन जो है हवा के थ्रू उड़ता है, हवा के थ्रू उड़ा तो ज़रूरी थोड़े ही है कोई पौधे पे ही जाएगा, आप सांस ले रहे हैं आपके अंदर घुस गया, इसीलिए पॉलन बहुत काफ़ी मात्रा में होते हैं, काफ़ी मात्रा में होंगे तो कुछ पहुँचेंगे कुछ नहीं पहुँचेंगे, कोई मतलब नहीं। तो यही मतलब है कि पॉलन से भी हो सकता है, एनिमल डैंडर से भी हो सकता है और माइट्स से भी हो सकता है, और आपको ये धूल मिट्टी ये सब हो ही सकता है, सब कुछ आप जान ही रहे हैं, नॉर्मल चीज़ें आप जान गए हैं कि एलर्जी क्या है। एलर्जी वही है कि हम नए प्लेस पे गए, हमें प्रॉब्लम होने लगी, वहाँ से हटे, प्रॉब्लम ख़त्म, ठीक है, यही चीज़ें एलर्जी है। उसके बाद हम जानते हैं कि जो पार्टिकल एलर्जी काज करते हैं, ये डैन, एनिमल डैंडर और जो माइट्स बताया मैंने आपको, और भी चीज़ें जो है पॉलन्स वगैरह बताई, तो ये सब चीज़ें क्या हैं, ये एलर्जेंस कहलाते हैं, ठीक है, इन्हें एलर्जेंस कहते हैं। जो एलर्जी को काज करते हैं उन्हें एलर्जेंस कहते हैं। आप इस चीज़ को नोट कर सकते हैं, नोट कर सकते हैं, वैसे व्यवहारिक है, आप याद भी रख सकते हैं, लेकिन यह थोड़ा बहुत ज़रूरी है, कोई पूछ सकता है आपसे, व्यवहारिक तौर पर पूछ सकता है, परीक्षा में तो पूछना संभव सा ही है, लेकिन फिर भी आप जानते रहिए कि जो एलर्जी काज करते हैं उन्हें एलर्जेंस कहते हैं। उसके बाद ये एलर्जी किसके द्वारा काज होता है, किसके मतलब क्या इम्यून सिस्टम का एक रिस्पॉन्स। पहली बात तो आप ये जानिए कि एलर्जी हमारे इम्यून सिस्टम का एक रिस्पॉन्स है। वो क्या रिस्पॉन्स है कि वो ही बताता है हमारे शरीर को कि आप जिस पर कंडीशन में आए हैं आपके लिए सूटेबल नहीं, वो यह बताने की पूरी कोशिश करता है हमारे शरीर को, ठीक। तो हमारा जो शरीर है, जो हमारा इम्यून सिस्टम है, वो जो रिस्पॉन्स जो है जिस मतलब प्रोड्यूस करता है, वही चीज़ क्या है, एलर्जी है, ठीक। तो ये सारी चीज़ें हैं, मैंने आपको बता दी कि जो हमारा शरीर है तो वो भाई रिस्पॉन्स प्रोड्यूस कर रहा है हमारे शरीर का इम्यून सिस्टम, तो वही एलर्जी है। उसके बाद ये एलर्जी किसके द्वारा काज होती है, मतलब हमारे शरीर में कुछ केमिकल्स होते हैं, इन्हें हिस्टामिन कहते हैं और सीरोटोनिन, ये दो चीज़ें सिक्रीट होती हैं किससे, मास्ट सेल से। आप वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आप इसको नोट कर लीजिए, वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, ठीक है। आप कौन सा केमिकल रिलीज होता है, Histamine and serotonin, histamine and serotonin, histamine and serotonin. अभी मैं एनसीईआरटी पढ़ूंगा आपको बताऊंगा हिस्टामिन एंड सीरोटोनिन क्या है, क्या है हिस्टामिन एंड सीरोटोनिन। देखिए मैं लिख दे रहा हूं यहां पर, नहीं भी दिखेगा तो कोई दिक्कत नहीं, आपके बुक में लिखा गया है। हिस्टामिन एंड सीरोटोनिन, ये मास्ट सेल से, पहली बात तो आप इसको याद है, ये किससे, कौन प्रोड्यूस करता है इन्हें? मास्ट सेल, मास्ट सेल। यही, यही जो है प्रोड्यूस होगा तभी जो है हमारा शरीर क्या है, इम्यून सिस्टम को क्या करता है, मतलब इसी से जो है एलर्जी का जो रिस्पॉन्स है, यही की एलर्जी काज करने वाले यही केमिकल्स हैं जो एलर्जी काज करते हैं, ठीक है। और ये मास्ट सेल से जो है होता है, ठीक। उसके लिए कौन सी एंटीबॉडी इसके लिए रिस्पॉन्स, आईजीई एंटीबॉडी इसके लिए रिस्पॉन्सिबल है एलर्जी के लिए। किसके लिए? एलर्जी के लिए। इसके लिए ड्रग्स दी जाती हैं हमारे शरीर को, ठीक है। ड्रग्स में एंटीहिस्टामिन दिया जाएगा, एड्रीनलिन दिया जाएगा, और भी ड्रग्स हैं लेकिन दो मेनली हैं, एंटीहिस्टामिन एंड एड्रीनलिन। एंटी मतलब आप समझ ही रहे हैं कि अब ये हिस्टामिन है तो एंटी हिस्टामिन हो गया, एड्रेनलिन एक आप याद कर लीजिए, ठीक है। बाकी एनसीईआरटी पढ़ने पे सब तो क्लियर होना ही है, बाकी चीज़ें आप जान ही रहे हैं। मैं जो बता रहा हूँ वो तो आपके दिमाग में बिल्कुल बैठ ही जानी चाहिए, ठीक। तो ये चीज़ें बता दी मैंने। उसके बाद ये बात आती है कैसे हम पता लगाते हैं या कैसे डॉक्टर्स जानते हैं कि आपको किस चीज़ से एलर्जी है। वो आपको इन्हीं एलर्जेंस को, मतलब एलर्जेंस मतलब जिससे एलर्जी है उसे एलर्जेंस कहते हैं, जिससे एलर्जी है, जो एलर्जी प्रोड्यूस करते हैं उन्हें एलर्जेंस कहते हैं। तो उसको डॉक्टर्स लोग क्या करते हैं, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में, ठीक, बहुत ही स्मॉल अमाउंट में आपके शरीर में इंजेक्ट करते हैं। इंजेक्ट करने का मतलब या तो आपके, हो सकता है आपको किसी चीज़ से एलर्जी हो उसको डायरेक्ट आपकी नसों में डाला जाए, या और भी किसी तरीके से आपको दिया जाए, आपको उस कंडीशन में थोड़ा बहुत रहने के लिए बोला जाता है, आपको तुरंत वही पर आपको जो समस्या है वही, देखिए धूल मिट्टी वाली जो एलर्जी है ये तो आपको वैसे भी पता चल जाती होगी। आप झाड़ू लगा रहे हैं, आप अपने कॉपी किताब को हटा रहे हैं, वहाँ पर जैसे ही आप किताबों को ऐसे, दो किताबों को ऐसे करके मार रहे हैं, धूल उड़ी नाक में गई, आपको उस चीज़ से एलर्जी हो रही। थोड़ी बहुत तो आपको जानकारी अपने शरीर के बारे में वैसे भी रखना चाहिए कि हमें किस चीज़ से एलर्जी होती है। ये नहीं कि किसी चीज़ से एलर्जी हो रही, कोई प्रॉब्लम हो रही तो आप रोज़ एलर्जी टेस्ट करा रहे हैं, ऐसा बिल्कुल नहीं है। तो आप लोगों ने पढ़ ही लिया कि एलर्जी क्या होती है। मैंने एलर्जी के बारे में आपको ड्रग्स के बारे में बताया, antihistamine, adrenaline and steroids, दो मैंने बताई, एक और है स्टेरॉइड्स, ठीक। तो आइए मैं सोचता हूँ कि अब हमें पढ़ लेना चाहिए। मैंने आपको ऐसे सारी चीज़ें बता दी, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। आप इसमें पूरे जो मैंने टॉपिक बताया इसमें हिस्टामिन एंड सीरोटोनिन रिलीज कहाँ से रिलीज होता है, मास्ट सेल से, ठीक, वहीं से रिलीज होता है। इसी के द्वारा एलर्जी जो है वो काज होती है, एलर्जी काज यही है, ठीक, हमारे शरीर में। तो आइए हम लोग अब पढ़ते हैं एलर्जी के बारे में। When you have gone to a new place, जब आप कहाँ जाते हैं, नए स्थानों पर जाते हैं, न्यू प्लेस का मतलब वही है। सारी चीज़ों का अर्थ मैं नहीं बताऊंगा क्योंकि देखिए अर्थ बताने से कोई मतलब नहीं है, आप ऐसा वैसे ही याद रखिए, ठीक। And suddenly you started sneezing, मैंने आपको बताया, wheezing for no explained reason, मतलब कोई एक्सप्लेन्ड रीजन नहीं है इन सब कंडीशंस के लिए। स्नीजिंग हो रही है आपको, वीजिंग हो रही है, कोई एक्सप्लेन्ड रीजन आपको पता नहीं चाहिए। When you went away, जब आप वहाँ से चले जाते हैं, मैंने आपको बताया, और सिम्टम डिसअपियर, जैसे ही आप वहाँ से चले जाते हैं आपके सिम्टम क्या होते हैं, डिसअपियर्ड हो जाते हैं, ठीक है। और फिर क्या दिया गया है, did this happen to you, some of us are sensitive to some particle in the environment. हम में से कुछ लोग इन्वायरमेंट में कुछ पार्टिकल के प्रति क्या होते हैं, सेंसिटिव होते हैं, ठीक है। मतलब कुछ ही लोग तो के साथ ऐसा होता है तो वही सेंसिटिव कहलाता है, वही संवेदन, वही संवेदनशील है कि उनको प्रॉब्लम हो रही, ठीक। उसके बाद कहाँ पे पहुंचे हम लोग, हाँ, the above mention reaction could be because of allergy to pollen mites. मतलब जो ऊपर चीज़ें मैंने discuss की वो सब किसके द्वारा होते, क्यों होती हैं, क्योंकि एलर्जी होती है उनको किससे, पॉलन से, माइट से, which are different in different places,
मतलब अलग-अलग जगहों पर ये अलग-अलग हो सकती है। कौन एलर्जेंस पार्टिकल अलग-अलग जगहों पर अलग-अलग हो सकते हैं, ठीक है। The the exaggerated response of immune system to certain antigens present in the environment is called allergy, ठीक। एलर्जी की आप डिफिनीशन, आप इसको अंडरलाइन कर सकते हैं, पेंसिल से कर सकते हैं, एक रेड पेन से कर सकते हैं, आप कर सकते हैं, ओके। तो एलर्जी के डिफिनीशन है the exaggerated response of the immune system to certain antigens present in the environment is called allergy. The substance to which such an immune response is produced are called allergens. मतलब जो सब्सटेंस होते हैं, जो एलर्जी, मतलब जो such an immune response produce, जिससे इम्यून रिस्पॉन्स प्रोड्यूस होता है, उसे क्या कहते हैं, एलर्जेंस कहते हैं। The antibodies produced to these are of IgE type. जो एंटीबॉडी, देखिए एलर्जी आईजीई टाइप, आप याद रखिए किस टाइप का एंटीबॉडी होता है, ठीक है, इसमें, ठीक। एंटीबॉडीज कौन, the antibodies produced in these,
मतलब इन केसेस में जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होती हैं वो किस टाइप की होती हैं, आईजी टाइप। कोई पूछे एलर्जी जो प्रोड्यूस होती है,
एलर्जी में जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होती हैं वो किस टाइप की एंटीबॉडीज हैं, आईजीई टाइप। एलर्जी में जो एंटीबॉडीज प्रोड्यूस होती हैं वो किस टाइप की एंटीबॉडीज होती हैं, आईजीई टाइप। नोट कर लीजिए, दिमाग में बिल्कुल एकदम बैठा लीजिए, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है यही, चार पांच क्वेश्चन इसमें ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बाकी एलर्जी तो आप वैसे भी जान रहे हैं कैसे हो रही है, ठीक, लेकिन ये जो है हिट क्वेश्चंस हैं कि the antibodies produce to the To these are of IgE type. IgE को आप अंडरलाइन कीजिए, गोला कीजिए, जो मन कहे वो करिए, रंग दीजिए, उखाड़ फेंक दीजिए यहाँ से, ठीक, लेकिन इसको याद रखिए, कुछ भी करिए इसको, लेकिन इसको याद रखिए आईजीई टाइप, ठीक। Common example of allergens are mites in dust, मतलब कौन कौन एलर्जेंस हो सकते हैं, मैंने आपको बताया सब एलर्जेंस के अंतर्गत आते हैं जो एलर्जी को काज कर रहे हैं। तो कौन है? Mite in dust, pollens, animal dander etcetera. Symptom of allergic reaction include sneezing, watery eye, मैंने आपको बता ही दिया, रनिंग नोज, उसके बाद डिफिकल्टी इन ब्रीदिंग भी होता है। Allergy due to release of chemicals like histamine, serotonin from the mast cell. Allergy क्यों होता है, किसके दौरान होता है? जब केमिकल रिलीज होते हैं। कौन से केमिकल रिलीज होते हैं भाई? हिस्टामिन, सीरोटोनिन। किससे रिलीज होते हैं? मास्ट सेल से। मास्ट सेल कहाँ होती है? हमारे शरीर में होती है, ये मत समझना कि एनवायरनमेंट में होती है, हमारे शरीर में है, उसी से उसी से तो ये एलर्जी रिस्पॉन्स हो रहा है, ठीक है। एलर्जी इसी की वजह से तो हो रही है। तो for determining the cause of allergy, मतलब एलर्जी का है कि नहीं है उसके निर्धारण के लिए क्या था, पेशेंट is उसके निर्धारण के लिए हम लोग क्या करते हैं, एलर्जी है कि नहीं, तो वहीं for determining the cause of allergy the patient is expose to or injected with the very small doses of possible allergens, ठीक है। बहुत स्मॉल डोज दिया जाता है पता करने के लिए कि एलर्जी किस चीज़ से है, उसी चीज़ को हम लोग स्मॉल डोजेज में उसको देंगे तब पता चल जाएगा एलर्जी है कि नहीं, ठीक। तो आइए, and the reaction studied the use of drugs like antihistamine, adrenaline and steroids, ये सब ड्रग्स हैं। Quickly reduce the symptoms of allergy, जो एलर्जी के सिम्टम्स को बहुत तेज़ी से क्या करती हैं, रिड्यूस कर देती हैं। Somehow modern days, modern day में मतलब इस समय में क्या होता है, life style has resulted in lowering of immunity. हमारी लाइफ स्टाइल जो चेंज होती जा रही है इसी की वजह से एलर्जी हो रही है, जानते हैं आप, क्योंकि अब आप देख ही लीजिए कि वो खान पान, वो हर चीज़ें, हर चीज़ केमिकल से, देखिए कहना नहीं चाहिए लेकिन बहुत स्थिति भविष्य के लिए बहुत गंभीर है, अभी ही गंभीर हो जानी, इतना ज़्यादा लोगों को हार्ट प्रॉब्लम और हर चीज़ें, ये सब मैं किसी ब्रांड को, किसी चीज़ को ये नहीं कहता कि कोई चीज़ गलत है, लेकिन जिस तरीके से ऑयल्स और हर चीज़ें हमारे लिए बिल्कुल ख़तरनाक चीज़ें हैं, हम लोग रिफाइंड ऑयल खाते हैं और सारी चीज़ें, ये सब चीज़ें बहुत नुकसानदायक हैं, आप ये जान लीजिए। आप सरसों का तेल आप खाइए, लेकिन रिफाइंड तो आप बचिए, बिल्कुल बचिए। अब बच तो मैं भी नहीं पा रहा हूँ, आपको भले मैं सलाह दे रहा हूँ, लेकिन ये है कि स्थिति बहुत गंभीर है, आप ये जान लीजिए। आप जहाँ जाएंगे रिफाइंड आपको मिलेगा, लोग बहुत प्यार से खाएंगे, बहुत प्यार से खिलाएंगे, उन्हें लगेगा ये अमृत खा रहे हैं हम। जिनके घर में रिफाइंड शायद ना बने ना, तो ये भी कह के चले आएंगे अरे एकदम दलिद्र हैं। हमारे यहाँ यूपी में तो यही कहेंगे, यूपी सुल्तानपुर से हूँ मैं, तो यहाँ कह देंगे मारो साला दलिद्र है वो। चलिए ज़्यादा नहीं बोलेंगे यहाँ, क्योंकि टीचर बन के आए हैं ना।
हाँ तो आइए, तो मैं पढ़ कहाँ पता पहुँचा था कि मॉडर्न डे की लाइफ स्टाइल की वजह से क्या होता है, हमारी इम्यूनिटी कमज़ोर हो रही है, ठीक। And more sensitivity to allergens, और सेंसिटिविटी जो है क्या होती है, ज़्यादा हो जाती है एलर्जेंस के प्रति। More and more children in metro city, metro city में बहुत सारे बच्चे suffer from the allergies, allergy से एलर्जी उनको रहती है। And asthma due to sensitivity to the environment, और इन्वायरमेंट की वजह से वो सेंस, इन्वायरमेंट के लिए वो सेंसिटिव होते हैं, इसीलिए उनको ये सारी प्रॉब्लम्स होती हैं, ठीक। This could be because of the protected environment provided early in life. देखिए ऐसा भी इसलिए होता है क्योंकि हमें हमारे पहले के जीवन में जो इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया गया होता है वो बहुत ही सेफ इन्वायरमेंट प्रोवाइड किया गया होता है, इसीलिए जब आप थोड़े से भी पॉल्यूटेंट एरिया में जाते हैं तो आपको प्रॉब्लम होने लगती है। क्योंकि देखिए हम लोग जब थे बचपन था, हम, हम लोगों का बचपन था, गांव में हम लोग पले बड़े हैं, तो वहाँ पर बच्चों को मिट्टी में ऐसे ही छोड़ दिया जाता है, ठीक। वहाँ पर बैक्टीरिया वायरस दुनिया भर के घूम रहे हैं, हम हमारी शक्ति उन्हें मार, हमारे शरीर की जो इम्यूनिटी है उन्हें मार मार के गिरा देती है एंटीबॉडी, ठीक है। और इससे फ़ायदा क्या होता है, इससे फ़ायदा ये होता है कि हमारी इम्यूनिटी बहुत मजबूत हो चुकी होती है। लेकिन जो मेट्रो सिटी के बच्चे हैं उनके लिए प्रॉब्लम्स ये हैं कि वो तो पहले उनको बहुत प्रोटेक्टेड रखा जाएगा। कैसे प्रोटेक्टेड रखेंगे? यहाँ तक कि मैंने तो ये भी देखा है कि बच्चों को यहाँ मत छुइए, यहाँ मत छुइए, इसको यहाँ छूने से, गाल पे छूने से जो है उसको एलर्जी हो जाती है मेरे बच्चे को, ये हो जाता है। बच्चे को बिल्कुल एकदम सफ़ेद टॉवल पे हमेशा लिटा के रखेंगे दिन रात, आप ये जान लीजिए, पूरा एकदम लाइजॉल ये वो, अब नाम ले लिए तो आप मत सोचिएगा हम पैसा लिए हैं प्रचार करने के लिए, लेकिन वो यही हो रहा है, मैं आपको बता रहा हूँ। डिटॉल ये वो ऐसा कुछ भी नहीं है, आप ये सब बिल्कुल मत करिए। मैं तो कहता हूँ आप अगर शहर में रहते हैं ना, कहीं से एक आध बोरा मिट्टी ले आइए और ऐसे पूरा गिरा दीजिए वहीं पे, और वहीं बच्चे को वहीं खेलने दीजिए, ठीक है। अगर बच्चा छोटा है, बहुत ज़रूरी है ये चीज़ें, यही चीज़ें हैं जो बच्चे की इम्यूनिटी को बूस्ट करती हैं। बहुत ज़रूरी होता है कि उस वो पहले से प्रिपेयर हो हर चीज़ के लिए, ठीक है। अब यार देख रहे हो ना वैक्सीन का प्रयोग हो रहा है, ये क्यों हो रहा है वैक्सीन का प्रयोग? कोरोना की वैक्सीन क्या है, वैक्सीन क्यों दी जा रही है? वही वायरस दिया जा रहा है आपको, बस वो वीकर वायरसेस हैं, उन्हें आपको दिया जा रहा है आपके शरीर का हौसला अफजाई करने के लिए। हौसला बढ़ जाए हमारे शरीर की, हमारे शरीर की एंटीबॉडी जो है वो एकदम फुल कॉन्फिडेंस में हो कि आएगा तो मार के गिरा देंगे। यही तो वैक्सीन का निर्माण है, यही तो वैक्सीन का पर्पज है कि आपका शरीर बिल्कुल उत्साहित हो, जब वायरस आए रियल में जब वायरस का अटैक हो तो उसको भी मार के गिरा दे। इसीलिए वैक्सीन में वही वीकर वायरसेस दिए जाते हैं जिसको हमारा शरीर मार के और अपने हौसले को मजबूत रखता है। और जब भी इन्फेक्शन, रियल इन्फेक्शन होता है तो हमारा शरीर बहुत ही बहादुरी से उससे लड़ता है। तो ये सारी चीज़ें हैं। मेरी एक सलाह है, आप सभी लोग सुरक्षित रहें, घर पर रहें और ज़्यादा से ज़्यादा घर पर रहें, बिना काम के तो बिल्कुल ना निकलें। बाकी मैं जानता हूँ कि भाई बिना बाहर निकले आपका, आपके काम नहीं हो सकते हैं, लेकिन बहुत ही सुरक्षित तरीके से आप घर, घर से बाहर निकलें, मास्क पहनें, सुरक्षित रहें। और मैं आपसे माफ़ी चाहता हूं कि मैंने लेक्चर नहीं दे पाया क्योंकि कोरोना की वजह से, ये सब कोरोना का ही कारण है भाई, कोरोना मेहरबान है तो क्या कर सकते हैं देश के ऊपर। बाकी जो चल रहा है चलने दीजिए। धन्यवाद, नमस्कार।